बिस्मिल्ला है रह्माल रहीम इसलामबाद आर चैनल से मैं मिस्जिस हारूंगे लानी आपसे निफातिक हूँ आई मैं आपके सामने मठाई बना रही हो बेसन लडो बहुत मज़ proportions बनते हैं तो इसे ज उसमें यह मैंने किश्मिश्ली है लैची पॉडर मैंने चीनिंग में डालके पिस्टा है पिस्टा बादाम खोपरा यह सब कटीवी चीज़ नहीं यह मैंने और यह एक टेबल स्पून पानी डालकर मैंने यह हाफ टीस्पून कलर जो है यालो फुर्ट कलर जजर्दा कलर होते हूं और मैंने खुला है अ इसके लावा कोपरा लिया है यह मोटे मोटे इस तरह करें अए मेंने एक किलो बेसन लिया है और में इसके लिए है और यह सारी चीजी अब प्रॉड करते है और सब्सक्रिटेशा करने लिए हमें इसमें गोर्ड शामिल करना है तोड़कर इस तरह ब्ला डाल लिया है आदा किलो बेसन है नो है एक किलो बेसन है और आदा किलो ये बूल जो है वो तोड़ार वे को यह हम इसका क्षीला उने थे को यह विस सबसे पहले ब्हूना है उसके लिए मैं तक्रेबन फोटे वस्पून तो पिसमें घी दाल रही हुँ और फोटे वस्पून मैं बुर में डाल रही है यह पर मेल्च करने के लिए अभी शामिल को अब इसमें बेसन डाल कर इसको अच्छे त्रीके से बुनने कलर चेज़ देगा अब बुनें बेसन को अच्छे त्रीके से बुनना को यह निसका कलर जोड़ चेज़ देगा बेसन का जाइका खराब नहीं करना ना ज्यादा जिलाना है ना ज्यादा बहुत ज्यादा ब्रॉण भी नहीं करना और ऐसा बुनना है कि इसका कलर जाइका बलकरार है बिशन को भूननी के लिए 15 से 20 मिनट लगेंगे और अच्छे तरीके से भूनते जाना है गुर्ट को मैंने गी डालके मेल्ट कर लिया है और यह तक्रीबन मेल्ट बिल्खल हो जाने लगा है बस थोड़ा सा रह गया है हलका हलका लुटली है गुर्ट मेल्ट हो गया है और यह 2-3 मिनट में ही मैल्ट हो गया है ज्यादा टाइम नहीं लगा अब इसको फ्लेम आफ करके एक साइट पर कर देते हैं अब इसमें ड्राइफ फ्रूट्स क्यामिल करती हूं अलेची पाउडर सबसे पहले तो थोड़ा मिक्स करके द्राइफ फ्रूट्स क्यामिल करती हूं पिछता थोड़ा समय गार निष्ट के लिए रखूंगी बाकी सारी ड्राइफ फ्रूट्स मकंबर डाल देंगे बेशन इतना गरम है कि ड्राइफ फ्रूट्स खुद ही रोश्ट हो जाएंगे इसके अंदर मैने इसके अंदर ही तो दफोड़ नहीं किये तर रंग लिया था वह में गूर के अंदर डाली आप इसके ना मिक्स करोंगी גם कहले इस्टे गणार मिक्स करेंगे फिर गूर्ँ चॉबित करेंगे बैसमित अब ये मैलिक हुए वे गोड़ में बेसन जो हमने बुनाई किए इसमें शामिल करके इसको मिक्स करेंगे अब इसको अच्छे त्रिके से घोड़ और इक्स को यप जान कर लेना है बिल्कुल इंसाइट त्रिके से मिक्स करना है देखे इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी शामिल नहीं किया घीर डाला है और भूड डाला है और बेसन भूना है यह बहुत इजी और मिंटों में बन जाता है कोई इसमें मुश्किल काम नहीं था ड्राइब टूस काट गए आपने और जल्दी से बेसन का हलवाती यारोजेगा वह बेसन जीवत बुनाई अच्छी सी करना है कच्छा पंसारा करना है कि बेसन कच्छा नहीं रहने चाहिए अब इसके लड़ू बन जाएंगी फोड़ा से इसको में ठंडा कर दी हूं बाया बार इसलिए ला रहें तत्थ खंडा होजे जब इसे बहुत गरम होता है इसलिए भी इसको हाथ नहीं रासर के फोड़ू इसकी गर्मी निकल जाए तो यह इसको लड़ू हुना नशू करत जाता है जो पीडिए है कि नेश dużo अपनी मर्जी इतने मर्जी डाल सकते हैं यहां काजु अब पिनेट्सवीं डाल सकते हैं इसके अलाबा और ब्लात आको मेरे चाहिते जाल नें esas your heart ताकि मठाईयां बहुत अच्छी रहती हैं थोड़ सी खाले ठंड खतम हो जाती है अब बेसन अभी गरम है लेकर थोड़ा कम हो गई है अब मैं बनाना शूर कर रही हूं हाथ से इस तरह अच्छी तरह यूं कर लेने हैं उल्यों से और उसके बाद के इसको पथेली पर गुमाने जिस्ते करके और यह गोल हो जाएका बिल्कुल रौंग बन दें इस तीके से मनामना के रखते जाना है हाथ से बनाने थोड़ा सकत हाथ लगेगा और यह अभी नरम है और जब घी जम जाएगा तो यह गोड भी जम जाएगा और यह भी ताइट हो जेंगी और अभी नरम है क्योंकि गरम है बहुत इसलिए कि इतना गरम होता है उतना मुश्किर होता है और आइस्ता इस्ता इठंडा हो जाएगा फिर वह जुड़ते नहीं और इसको गरम को यह बनाना होता है इसको फिश्टे से गानिश करेंगे और व्यासे लड़ू बड़ी असानी से बन गए है और वड़ी मज़ेकर बनी हैं जाइका भी अच्छा आ है और इंशाला आप भी बनाएंगे तो अच्छा ही बनेंगा इन्शाला और इसी तरीके से वीडियो को पॉलो करें लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और दौाओं में में याद दखें नेक्स ट्रेस्पी के लिए हम फिर हादर होंगे जाज़त दीजिए अला ने वास